नमस्कार वन इंडिया के इस डिश्टर प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है मैं रायपूर पश्चिम विधान सभा में हूँ यहां से बीजेपी के प्रजाशी है राजेश मूरत रमन सरकार में मंत्री रहे 15 साल तक बीजेपी के दिगशनेता हैं और 2018 के चुनाओं में ज स्वांस कैसा मिल रहा है बहुत अच्छा रिस्पॉंस है जन्ता परिवर्तम चाहती है यह सरकार से थक चुकी है जन्ता है क्योंकि यह सरकार ने जितने मोचना ही की थी उस पर इप्लिमेंट करनी पाए क्राइम का अग्राब पढ़ गया पूरे सहर में अवेद व्यापार नासा इतना बढ़ चुका है जिन बच्चों को रोजगार चाहिए उन बच्चों को महादे वेप में इन्वाल्मेंट कर दिया इस सरकार ने यह सरकार जिसकी सोच नहीं है कलपना नहीं है जिसकी जन्म खली एकी चिच्च के हुआ बरश्टा चाहर वह एंताप सड़क पर चुकी उसके खिलाप में अचा मुझा जीप 2018 की चुना और इस चुनाओं में क्या अंतर देखते हैं उस वाक्त बड़ा एक बवाल मचा था आपको टार्गेट किया गया था अब इस चुनाओं में आप किस्नी मजबूती से आगे जनता का सईयों है परिवर्तन के लिए ज थर्जी गोश्णा पत्र के आधार पर कांग्रेस पार्टी चुनाओं जीती थी अब जनता अपने आपनों ठगावा मैसुस कर रही है आखरी सवाल लेता हूं सर अबने पास साल देखा आप लगातार भूपेज बगेल पर आकरामा करता हूं जो गलत चीजे उसका ग्रोध करता हूं अब जनता के लिए हिद में काम करना या मेरी प्राक्पिक ना उससी के लिए में चुनाओं में और इनके बारे में कहा जाता है कि बीजेपी के अगर तौप लिडर्शिप है चातीस गड़ में तो राजेश मुड़ा तो स्कॉप टैन में आते हैं और इनकी चभी एक हिंद साल तक मंत्री रहे इस बार यह किस प्रकार से अपनी दावेदारी जनता के बीज मजबूत करते हैं यह देखना बेहत दिल्चस होगा और रायपुर्ग की यह जो सीट है जिससे राजेश मुड़ा तड़ रहे हैं वो बेहत ही हाई प्रोफाइल सीट है वन इंडिया के लि किस शुआ हुआ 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 हुआ